दोस्तों, अभी हम एटीएम पर पहुंच चुके हैं। अभी मैं एटीएम के अंदर चल के आपको दिखाऊंगा कि आखिर कैसे एटीएम का PIN चेंज किया जाता है। लेकिन उससे पहले आप जान लें कि हर पाँच से छः महीने में आपको एक बार अपना ATM card PIN को क्यों बदलते रहना चाहिए। पिन बदलने का दो बड़े फायदे हैं। पहला फायदा ये है कि पिन चेंज करने से यह आपके खाते को सिक्योर रखने में मदद करता है, क्योंकि कभी भी आपका पिन किसी अन्य व्यक्ति को पता चल जाता है तो आप नया पिन चेंज करके अपने खाता को सिक्योर रख सकते हैं। और दूसरा फायदा ये है कि चार पाँच महीने में पिन को नियमित रूप से बदलने से यह आपको ऑनलाइन फ्रॉड, फिशिंग या फिर अन्य ऑनलाइन धोखाधड़ी के खिलाफ सिक्योर रखने में मदद करता है। ठीक है, अभी चलिए देखते हैं एटीएम पर पिन कैसे चेंज किया जाता है। दोस्तों, ऐसे ही जानकारी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। दोस्तों, सबसे पहले एटीएम में आने के बाद अपना जो डेबिट कार्ड है उसे कुछ इस तरह से एटीएम में डाल देना है। देखिए, कार्ड में जिस तरफ ये चिप लगा होता है आपको उसी तरफ से ही कार्ड को एटीएम में डालना होगा। अभी यहाँ आपको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे आपको बस एक दो सेकंड के लिए वेट करना है। अभी यहाँ पे आपको दिखाएगा प्लीज़ सिलेक्ट your language, यानी कि अपनी भाषा को चुनिए। तो हम यहाँ इंग्लिश पर क्लिक करेंगे। अभी यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे, उनमें से आपको जो बैंकिंग लिखा है उस पर क्लिक करना है। अभी हमें तो पिन चेंज करना है तो हम यहाँ पे पिन चेंज पर क्लिक करेंगे। अभी यहाँ पे आपको 10 से लेकर 99 के बीच में कोई भी एक संख्या को डाल देना है, जैसे कि मैं 53 ये डाल देता हूँ। अभी यस पर क्लिक कर देंगे। अभी यहाँ आपका जो पुराना चार अंक वाला पिन है उसे यहाँ पे डाल दीजिए। पुराना पिन डालने के बाद यहाँ पे आपको दिखाएगा please enter your new PIN, यानी कि अपना जो न्यू पिन है उसे यहाँ पे डाल दीजिए। तो अभी आपको जो भी चार अंक का नया पिन रखना है उस नंबर को यहाँ पे डाल दीजिए और उस नंबर को आप याद रखिए या फिर कहीं पे लिख लीजिए। अभी यहाँ दिखाएगा री एंटर your new pin, यानी कि जो नया पिन आप सेट किए हैं उसे यहाँ पे फिर से डाल देना है। उसके बाद आपको एक सेकंड के लिए वेट करना है। अभी यहाँ आपको ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल दिखाएगा, यानी कि अपना जो पिन है वो चेंज हो चुका है। अभी एटीएम से अपना जो कार्ड है उसे निकाल के रख लेना है। दोस्तों, ऐसे ही ज़रूरी और जानकारी चीज़ों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखना।